Jay Bhim, Jay Bharat. यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दो सौ छियानवे चुने हुए लोग, करीबन तीन साल का समय, बारह सत्र, एक सौ सड़सठ बैठके, इस तरह भारत को एक मजबूत संविधान दिया गया। इतिहास में पहली बार जाति, घर, टुकड़ों में बटी खेती, विभिन्न धर्म से एक मजबूत संप्रभुता राष्ट्रीयत्व बना है। संविधान सिर्फ एक किताब ही नहीं, बल्कि भारत की एक अटूट आत्मा है, जो कि सबकी जान है, सबका अधिकार है। यानी संविधान भारत देश का सर्वोच्च कानून है। हमारा मकसद है कि भारत का हर एक एक नागरिक संविधान को जानेंगे, तभी तो अपना हक मांगेंगे। आखिर संविधान है क्या? इसलिए वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए देखें भारतीय संविधान के बारे में महत्वपूर्ण वो तथ्य और बताएंगे भारतीय संविधान से जुड़ी उन अठारह रोचक बातों के बारे में जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे। देश में सबसे ऊंचा पद भारतीय संविधान का है। सरकार, सुप्रीम कोर्ट, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री कोई भी इससे ऊपर नहीं है। सब इसके दायरे में रहकर ही काम कर रहे हैं। तो अब जानते हैं भारतीय संविधान के कुछ ऐसे रोचक तथ्यों के बारे में। नंबर एक, भारत का संविधान एक हाथ से लिखा गया दस्तावेज है, ना कि कोई मशीन से। इसे प्रेम बिहारी नारायण राय ज्यादा ने अपने हाथों से इलेक्ट्रिक स्टाइल में लिखा था और इसके हर पन्ने को शांति निकेतन के दो कलाकार राम मनोहर सिन्हा और नंदलाल बोस ने अपने हाथों से सजाया था। नंबर दो, भारतीय संविधान विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। यह 25 भागों में बंटा हुआ है, जिसमें 448 आर्टिकल्स हैं और 12 शेड्यूल हैं। इसके अंग्रेजी संस्करण में कुल एक लाख सत्रह हजार तीन सौ उनहत्तर शब्द हैं।
इसे लिखने में कुल दो सौ चौवन पेन निब का इस्तेमाल किया गया था और करीबन छह महीने का समय लगा था। इस पूरे कार्य पर लगभग रुपए छह दशमलव तीन करोड़ खर्च हुए थे। नंबर तीन, संविधान के अंग्रेजी और हिंदी संस्करण की असली ओरिजिनल कॉपी संसद भवन की लाइब्रेरी में हीलियम के बॉक्स में रखी हुई है। नंबर चार, संविधान बनाने के लिए पहली सभा 9 दिसंबर 1946 को हुई थी और इसे बनाने में दो साल 11 महीने और 18 दिन लगे थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष चुना गया था और भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को इस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया था। उस संविधान को बनाने के लिए सबसे ज्यादा बाबा साहेब का महत्वपूर्ण योगदान था, इसलिए डॉक्टर बाबा साहेब को भारत के संविधान का शिल्पकार कहा जाता है। नंबर पाँच, संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या तीन सौ नवासी तय की गई थी, जिनमें दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि, चार चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधि और तिरानवे देशी रियासतों के प्रतिनिधि थे। यह संख्या बाद में घटकर दो सौ निन्यानवे रह गई। इसमें हैदराबाद अकेली एक ऐसी रियासत थी जिसके प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुए थे। नंबर छह, भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो चुका था, लेकिन आधिकारिक रूप से यह 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और इसी दिन को हम सब भारतीय गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। नंबर सात, संविधान को लागू करने के लिए 26 जनवरी का ही दिन इसलिए चुना गया क्योंकि इस दिन पूर्ण भारत स्वराज दिवस की वर्षगांठ थी। नंबर आठ, भारतीय संविधान को अंतिम रूप देने से पहले इसे चर्चा, बहस और मसला निकालने हेतु रखा गया था और तब इसमें 2000 से अधिक संशोधन किए गए थे। नंबर नौ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पर संविधान सभा के दो सौ चौरासी सदस्यों के हस्ताक्षर भी हैं, जिनमें से पंद्रह महिलाएं भी थीं। ज्यादातर सदस्यों ने अपने हस्ताक्षर अंग्रेजी में किए थे और कुछ ने हिंदी में भी। अबुल कलाम आजाद ने अपने हस्ताक्षर उर्दू में किए थे। नंबर दस, 24 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने से दो दिन पहले जब संसद में इस पर हस्ताक्षर किए जा रहे थे तब उस समय बारिश हो रही थी और डॉट संविधान सभा के सदस्यों ने इसे शुभ बताया था। यह संविधान सभा की अंतिम बैठक थी और इसी दिन संविधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति भी चुना गया। नंबर 11 डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री और संविधान सभा की कमेटी के चेयरमैन भी थे, इसलिए भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का पिता कहा जाता है। नंबर 12 भारतीय संविधान दुनिया के 10 अलग अलग देशों से लिया गया है, इसलिए इसे उधार लिया हुआ बैग भी कहा जाता है। संविधान का मूल ढांचा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पर आधारित है। नंबर 13 भारतीय संविधान भारत के नागरिकों को वर्तमान में छह मौलिक अधिकार देता है, जो अमेरिका के संविधान से संबंधित है। दिलचस्प बात यह है कि शुरुआत में संपत्ति का अधिकार भी एक मौलिक अधिकार था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 31 में कहा गया था कि किसी भी इंसान को उसके संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता, लेकिन संविधान के 44वें संशोधन 1978 में इस अधिकार को हटा दिया गया था। नंबर 14 भारत के राष्ट्रीय प्रतीक सारनाथ, जिसमें शेर, अशोक चक्र, सांड और घोड़े भी हैं। इस प्रतीक को 26 जनवरी 1950 को ही अपनाया गया था। नंबर 15 भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक संघीय समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य है। समाजवाद शब्द को 1976 में 42वें संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है। नंबर 16 भारतीय संविधान के पहले अनुच्छेद के अनुसार भारत सभी राज्यों का एक संघ है और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने यह स्पष्ट कहा था, भारत एकमात्र संघ है और किसी भी राज्य को भारत से अलग होने का अधिकार नहीं है। नंबर 17 संविधान के प्रति जागरूकता महत्व को बढ़ावा देने हेतु 26 नवंबर के दिन को भारत के संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। नंबर 18 भारत के संविधान को दुनिया के सबसे बेहतरीन संविधानों में से एक माना जाता है, क्योंकि अभी तक हमारे संविधान में सिर्फ 102 संशोधन हुए हैं, लेकिन आज भारत के संविधान को तोड़ा मरोड़ा जा रहा है। इस संविधान का दुरुपयोग किया जा रहा है।
डॉक्टर बाबा साहेब ने बनाए इस संविधान को बचाना ही देशभक्ति का प्रतीक है।